वेल, आज के इस वीडियो में AXIS BANK के द्वारा एक बहुत ही सही प्रोग्राम चलाया जाता है जिसका नाम है Young Bankers Program. इस प्रोग्राम के बारे में हम बहुत सारी बातें करने वाले हैं। मैं आपको बताऊंगा कि आपको ये प्रोग्राम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, मतलब फ़ायदा है या नुकसान है। और इसके अलावा मैं आपको इस वीडियो में सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप ब्रीफ में बताने वाला हूं। और आपको इस वीडियो में मैं ये भी बताऊंगा कि अगर आपके पास पैसा नहीं है, मतलब आप बहुत ही ज़्यादा गरीब हैं, तो आप फिर AXIS BANK के अंदर जॉब कैसे ले सकते हैं इस डिप्लोमे को बिना किए या फिर इस प्रोग्राम के अंदर एनरोल किए बिना। ठीक है, तो पूरा वीडियो देखिएगा लास्ट तक। पहली बार आए हो please hit the like button, साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर जॉब नहीं है आपके पास। चलिए मैं आपको यहाँ पर पाँच छह चीज़ें बताऊंगा, जैसे प्रोग्राम के फायदे क्या हैं, प्रोग्राम की फीस कितनी है, साथ ही साथ इस प्रोग्राम की टाइमिंग कितनी है, है ना, और साथ ही साथ सैलरी वगैरह जो मिलेगी आफ्टर प्रोग्राम वो कितनी मिल रही होगी, और साथ ही साथ हम कंक्लूजन ये भी निकालेंगे कि किसको करना चाहिए और किसको नहीं करना चाहिए, मतलब किन लोगों के लिए ये प्रोग्राम बेनिफिशियरी रहेगा और किन लोगों को इसमें कोई फायदा नहीं है। चलिए शुरुआत करते हैं पहली चीज़ से कि इस प्रोग्राम को करने के फायदे कौन-कौन से हैं। अगर आप भी AXIS BANK का Young Bankers Program को ज्वाइन करते हो तो आपको ये कुछ फायदे यहां पर दिखने वाले हैं। नंबर एक, अगर आप इस प्रोग्राम को ज्वाइन करते हो तो आपको जो यहां पर जॉब मिलेगी वो हंड्रेड परसेंट गारंटी है उस चीज की कि आपको जॉब मिल जाएगी, है ना। अब आप कह रहे हो भैया ये क्या बात हुई, ये भी कोई बात है? हाँ, बहुत सारे मार्केट के अंदर सो कॉल्ड ऐसे प्रोग्राम चल रहे हैं जो ये वादा करते हैं कि हम आपको जॉब देंगे, लेकिन यार कुछ लोग ना मुझे व्हाट्सएप पर आकर टेक्स्ट कर रहे हैं, भैया मैंने वहां से ये प्रोग्राम किया था, वहां से ये प्रोग्राम किया था, मेरे को जॉब ही नहीं दी उन्होंने, और मेरे को बोल कर रखा है कि हाँ इंटरव्यू होगा तो हम करा देंगे। मतलब इंटरव्यू आपको क्रैक करना पड़ेगा। यार ये क्या बात हुई, अगर हम इंटरव्यू क्रैक कर लेते, हम इतने अच्छे होते तो हम खुद जॉब ना ले लेते, मतलब क्यों करना है फिर आपके यहाँ से हमें डिप्लोमा या फिर आ, ये प्रोग्राम। तो ये एक बात है, अगर आप यंग बैंक का, AXIS BANK का इस प्रोग्राम के अंदर एनरोल करते हो तो आपको यहाँ पर जॉब हंड्रेड परसेंट कंफर्म मिलने वाली है। दूसरा सबसे बड़ा फायदा यह है यहाँ से ये प्रोग्राम करने का कि आपको यहाँ पर एक ग्रेड मिल रही है। ठीक है, आपको यहाँ पर जो जॉब मिल रही है वो एज ए असिस्टेंट मैनेजर मिल रही है। तो यार अगर आप बिल्कुल शुरू से स्टार्ट करते हो, ठीक है, आप ऐसे ही जाते हो नॉर्मली, तो आपको पहले सेल्स में एंट्री लेनी पड़ेगी, फिर आप सेल्स से सेल्स एग्जीक्यूटिव पाएंगे, फिर मैनेजर लेवल पाएंगे, फिर जाकर के आपको कहीं कोई ग्रेड देखने के लिए मिलेगी। लेकिन AXIS BANK का Young Bankers Program को अगर आप ज्वाइन करते हो तो आपको डायरेक्टली एक ग्रेड मिल रहा है, स्टेप वन आपको मिल रहा है, अब आपको ऊपर चलते जाना है। लेकिन अगर आप डायरेक्टली खुद से ज्वाइन करते हो कहीं से, कोई भी थर्ड पार्टी के थ्रू या सेकंड पार्टी के थ्रू, तो आपको भाई साहब जीरो लेवल से एंट्री मिलेगी, यानी कि सेल्स ऑफिसर या कुछ भी ग्रेड के तो चांसेस ही नहीं है। तो यार यहाँ से ये फायदा है कि आपकी जो पोस्ट है वो एक तो असिस्टेंट मैनेजर है, सैलरी भी ठीक ठाक है, आएंगे उस पर भी, लेकिन सैलरी के साथ साथ जो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे हमारी ग्रेड का, एज ए असिस्टेंट मैनेजर हमें काम करने के लिए मिलेगा और असिस्टेंट मैनेजर को भी सेल्स करना मिलेगा, ये खुश मत होइएगा। तो इस चीज का यहाँ पर बड़ा खास ध्यान रखा गया है कि आपको बैंक के अंदर जीरो लेवल पे एंट्री नहीं मिल रही है, थोड़ा ऊपर मिल रही है। ठीक है जी, तो ये इसका दूसरा मेजर फायदा है। फायदा नंबर तीन, जब आप इस कोर्स को कर रहे होंगे, मतलब ये जब आप डिप्लोमा कर रहे होंगे, प्रोग्राम में एनरोल कर चुके होंगे, तो आपको इस प्रोग्राम के दौरान कुछ पैसे भी देखने के लिए मिलेंगे, कुछ सैलरी के रूप में, है ना, स्टाइफन के रूप में या फिर पॉकेट एक्सपेंस के रूप में। आपको बताता हूँ क्या क्या हो रहा होगा। जब आप इस प्रोग्राम को कंप्लीट कर लोगे तो आपको जो सैलरी मिलेगी वो अलग मिलेगी, ठीक है, एक अच्छी सैलरी आपको यहाँ पर मिलेगी। लेकिन बीच बीच में आपको जो सैलरी मिल रही होगी, स्टाइफन मिल रहा होगा, आपको कम से कम, ठीक है, पांच हजार रुपए महीने का स्टाइफन देखने के लिए मिलेगा।
बारह हज़ार रुपये आपको तीन चार महीने की सैलरी देखने की मिलेगी जब आप इंटर्नशिप कर रहे होंगे। और जो आपके पाँच महीने हैं जिसमें आपको ये सिखाएंगे, ठीक है, प्रैक्टिकल एक्सपोजर देंगे, क्लासरूम में बिठाएंगे, तो वहाँ पर भी आपको जो है वो पाँच हज़ार रुपये का स्टाइफंड देखने के लिए मिल जाएगा। मतलब आपका खर्चा निकल रहा है, ठीक है, और जो आप पैसा दोगे यहाँ पर वो भी आपका थोड़ा थोड़ा करके रिकवर्ड हो रहा है। लेकिन पैसा आप यहाँ पर एक साथ नहीं देंगे, जो आपको लग रहा होगा यार फीस है सारी चीज़ें, नहीं, आप यहाँ पे ईएमआई बनवा सकते हो, उसके आगे बात कर रहे होंगे हम, तो ध्यान से समझने की जरूरत है। फायदा नंबर चार, जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि इस प्रोग्राम को ज्वाइन करने के लिए आपको बहुत सारे पैसे देने की जरूरत नहीं है। हाँ, आपको क्या करना है, अगर आपके पास पैसे नहीं है उसका भी एक यहाँ पे सॉल्यूशन है। अगर आपके पास पैसे हैं तो आप उसको ना ईएमआई दे सकते हो, ठीक है। जैसे एक साल का कोर्स है तो आप उसमें मंथली अपनी फीस को दे सकते हो, मतलब तीन महीने की एक साथ या फिर छः महीने की एक साथ, तो उससे आपके ऊपर भी थोड़ा कम बर्डन आ जाएगा, मतलब थोड़ी कम दिक्कत होगी। और अगर आपके पास पैसा पड़ा हुआ है बहुत सारा एक साथ, तो आप एक साथ भी दे सकते हो, यहाँ पे कोई इशू नहीं है। दूसरी चीज, अगर आपके पास पैसा ही नहीं है तो आप AXIS BANK से लोन ले सकते हो एजुकेशन के पर्पस के लिए और उसको फिर ईएमआई पे कन्वर्ट करा सकते हो। जब आपकी जॉब लग जाएगी तो ये आपसे मंथली पाँच दस हज़ार रुपये महीना काटते रहेंगे, जो कि एक बेटर ऑप्शन है अगर आपको बिल्कुल ही जॉब नहीं मिल रही है तो। दोस्तों, अब तक हमने बात की कि इस प्रोग्राम को करने के फायदे क्या हैं। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर दो की, यानी कि इस प्रोग्राम की फीस कितनी है। देखिए, मोटी मोटी जो इन्होंने अपनी वेबसाइट के ऊपर फीस लिखी है वो लिखी है दो लाख सैंतीस हज़ार रुपये लगभग लगभग और अट्ठारह परसेंट जी एस टी। मतलब ये मान के चलो कि अगर आपको इस प्रोग्राम में एनरोल करना ही है तो आपके पास तीन लाख रुपए एटलीस्ट होनी चाहिए, क्योंकि भाई देखो आप जाओगे तो खाने खर्चे रहेंगे और भी बहुत सारी चीज़ें रहेंगी। भैया लड़के हो या लड़की हो, घूमने का भी करता है मन वगैरह, तो तीन लाख रुपए एटलीस्ट होनी चाहिए। आपके लगभग लगभग दो लाख अस्सी हज़ार रुपये की तो यहाँ पे फीस ही जा रही है, बीस हज़ार रुपये बच रहे हैं आपके, तो वो भी आपके तीन चार महीने चलेंगे अगर आप बहुत कम खर्चा करते हो तो। और वैसे भी आपको स्टाइफन तो मिल ही रहा है, तो मतलब ठीक है, तीन लाख रुपये लेके चल सकते हो आप। पॉइंट नंबर तीन, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आपको इस प्रोग्राम के दौरान कितना टाइम खर्चा करना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पर आपका ये एक साल का प्रोग्राम है बेसिकली। इस प्रोग्राम में आपको क्या क्या कराया जाएगा, देखिए एक साल का कोर्स है वो तो बात समझ में आ गई। तीन महीने तो भैया आपको ब्रांच के अंदर बैठाया जाएगा, चार महीना आपको क्लासरूम के अंदर सिखाया जाएगा और पाँच महीना आपकी ट्रेनिंग हो रही होगी बैंक के अंदर, जो भी एरिया के आसपास का बैंक होगा AXIS BANK, उसके अंदर आपसे कस्टमर डीलिंग, ठीक है, असिस्टेंट मैनेजर का काम होता है वो समझाया जा रहा होगा और कराया भी जा रहा होगा। तो ये यहाँ से आपको प्रैक्टिकल चीज़ें जो है वो सीखने के लिए मिलेंगी। तो ये था पॉइंट नंबर तीन, एक साल का टाइम है जिसमें आपको मैंने आपको बता दिया, ठीक है जी, ये था। उसके बाद यहाँ पर मोस्ट एंड इंपॉर्टेंट चीज़ है कि भैया हमने ये जॉब करनी है, हमारे पास पैसे भी हैं, तो हमें सैलरी कितनी मिल रही होगी। तो दोस्तों AXIS BANK का यंग बैंकर प्रोग्राम को ज्वाइन करने के बाद, ठीक है, कंप्लीट करने के बाद आपको जो सैलरी मिल रही होगी वो लगभग लगभग सैंतीस हज़ार रुपये मिल रही होगी, और हाँ चालीस तक भी हो सकती है। और आपकी जो ग्रेड है, आपकी जो पोस्ट है वो असिस्टेंट मैनेजर की रहेगी। एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात, अगर आप किसी भी जगह पर जाते हो भैया आज की तारीख में प्राइवेट इंडस्ट्री में, तो आपको सेल्स करनी पड़ेगी, बात ध्यान रखना, ठीक है। तो अगर आप बैंक के अंदर ही बैठते हो ना, ब्रांच के अंदर बैठ के भी काम करते हो, तो सेल्स तो भैया करनी पड़ेगी, चाहे कॉल पे करो या वर्बली करो, तो तैयार रहना उस चीज़ के लिए। अच्छा, बहुत सारे लोग पूछेंगे भैया बोनसेस का क्या हिसाब है, इंसेंटिव का क्या हिसाब है। भैया सब कुछ मिलेगा, जैसे जैसे काम करते जाओगे आपको पता चलता जाएगा, और जितनी आप मेहनत करोगे उसके हिसाब से आपको बोनस एंड इंसेंटिव देखने के लिए मिलेंगे, ठीक है जी। तो ये बात हो गई।
AXIS BANK की जो ऑफिशियल साइट है वहां पर चार लाख बयालीस हज़ार रुपये मेंशन है पर साल के हिसाब से। तो आप इसे कन्वर्ट कर सकते हो कि एक महीने में कितना बैठ रहा है। पॉइंट नंबर फाइव, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इस प्रोग्राम को हमें ज्वाइन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, मतलब एज ए मिडिल क्लास करना चाहिए नहीं करना चाहिए, और एज ए अमीर करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो गरीब करना चाहिए नहीं करना चाहिए। देखिए मैं अपना ना कंक्लूजन दे देता हूँ आपको, मैं क्या सोचता हूँ इसके बारे में। प्रोग्राम तो बुरा नहीं है सच बताऊँ तो, है ना, क्योंकि जो आप पैसा लगाओगे वो आपको रिटर्न मिल रहा है और कंफर्म जॉब मिल रही है, तो ये तो बुरी बात नहीं है, अच्छी बात है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन दूसरी चीज़ ये है, अगर आप थोड़े से हाथ पैर मार लेते हो ना, थोड़ा सा हसल कर लेते हो, तो जॉब आपको वैसे ही मिल जाएगी। लेकिन अगर आप वैसे जॉब लेते हो ना बिना किसी प्रोग्राम के, तो सैलरी आपको बीस बाईस हज़ार रुपये देखने के लिए मिलती है, और कई बार पंद्रह से स्टार्ट हो रही होती है। काम आपको यहाँ भी सेल्स का ही मिलेगा। लेकिन अगर आप इस प्रोग्राम को ज्वाइन करते हो, एक साल यहाँ पे अपने स्पेंड करते हो, तो आपको स्टाइफन मिल रहा है पहली बात। दूसरी बात, जो सैलरी मिल रही है वो चालीस हज़ार के समथिंग मिल रही है, तो दोनों में बहुत डिफरेंट है। यहाँ पर आपको पता नहीं क्या पोस्ट मिलेगी भैया, डायरेक्ट जा रहे हो, सेल्स में लगा सकता है, असिस्टेंट मैनेजर भी बना सकता है, या फिर आपको ऑपरेशन के अंदर भी जॉब देखने के लिए मिल सकती है, मतलब कुछ भी मिल सकता है इधर तो, है ना। वो आपके जो भी बॉडी लैंग्वेज है या फिर जो भी आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं या जो भी आपका अंदर टैलेंट है उसके बेस पे मिलेगी इधर तो। लेकिन इधर आपको कंफर्म है कि आप असिस्टेंट मैनेजर बन रहे होंगे और ये सैलरी आपको पैकेज मिल रहा होगा, ठीक है, तो ये इसका फायदा है। लेकिन एक चीज़ यहाँ पे बहुत ही क्लियर है दोस्तों, बहुत सारे लोग ना इंडिया के अंदर इस प्रोग्राम को नहीं करते हैं, ठीक है, उसके बाद भी उन्हें जॉब मिलती है और वो जॉब करते हैं, अच्छा पैसा कमाते हैं। यार हर बंदा तो प्रोग्राम नहीं कर सकता ना, क्योंकि भाई इतना पैसा नहीं है सबके पास, है ना। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं जी हम तो यही प्रोग्राम से जॉब लेंगे, तो भाई ऐसा कुछ नहीं है। आप इस प्रोग्राम के बिना भी एच डी एफ सी बैंक में, आई सी आई सी आई बैंक में या फिर AXIS BANK में भी जॉब ले सकते हो। बस आपको थोड़ा हसल करना पड़ेगा, थोड़ा सीखना पड़ेगा और थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, इंटरव्यू के सीखनी पड़ेगी चीज़ें, तो ये बात है। अब आते हैं मेन कंक्लूजन पे कि भैया करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर आपके पास पैसा अच्छा खासा है तो कर सकते हो, अगर आप मिडिल क्लास से आते हो, थोड़ा दिक्कत है परिवार के अंदर, तो भैया थोड़ा हसल कर लो और डायरेक्ट जॉब ले लो। क्योंकि देखो अल्टीमेट जो पैसा जा रहा है वो आपके जा रहा है, चाहे वो ई एम आई के रूप में जाए, चाहे वो आपकी सैलरी से कटे, कुछ भी होए, पैसा तो आपका जा रहा है ना। तो भाई जॉब आपको ऐसे ही मिल जाएगी बिना किसी डिप्लोमे के। और अगर आपको जॉब मिल जाती है तो फिर आप एमबीए के लिए प्रोग्राम कर सकते हो, ठीक है, ऑनलाइन एमबीए कर सकते हो, दो लाख में हो जाता है, ऑफलाइन की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक बेस्ट बात रहेगी। देखिए बहुत सारे लोगों को ना जॉब का रिस्पॉन्स ही नहीं आता है। आप कहोगे कि यार भैया ऑनलाइन अप्लाई करते करते हम तो थक गए, कैसे करें, कहाँ से जॉब मिलेगी, इसलिए सोचे थे कि इस प्रोग्राम को कर लें। मैं आपको बताता हूँ, अगर आपने आज तक बहुत बार जॉब्स के लिए अप्लाई कर लिया और रिस्पॉन्स ही नहीं आ रहा, ईमेल पे ईमेल के जा रहे हो, कोई जवाब ही नहीं आपको मिल रहा, तो यहाँ पर आपके रिज्यूमे को अपडेट करने की जरूरत है, ना कि इस प्रोग्राम को करने की जरूरत है, ठीक है। प्रोग्राम बुरा नहीं है, मैं इसकी बुराई नहीं कर रहा, प्रोग्राम अपने हिसाब से ठीक है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को कुछ भी नहीं पता होता बैंक के बारे में, बहुत ही वीक होते हैं माइंड से भी, और भाई नहीं पढ़ाई हुई हमारी स्कूल में उस हिसाब से, तो क्या कर सकते हैं, सिंपल प्रोग्राम ज्वाइन कर सकते हो। लेकिन अगर आपको थोड़ी सी नॉलेज है, थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस भी है, मतलब काम करना आता है आपको, थोड़े से चालाक हैं आप, तो आपको अपडेट करने की जरूरत है अपना रेज्यूमे, ठीक है। आज अपना अपडेट करिए रेज्यूमे, एक महीने तक अप्लाई करिए, जॉब मिल जाएगी अगले महीने आपको, ठीक है, गारंटी है इस बात की। और अगर आपको लगता है कि सर जी हमसे तो रेज्यूमे अपडेट नहीं हो रहा, क्योंकि भाई टेक्निकल स्किल्स नहीं होती हैं सबके पास, तो रेज्यूमे के लिए आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो, नंबर आपको ये मिल रहा। हम आपसे बहुत कम कीमत लेंगे, as a fresher one ninety nine only, ठीक है, एक सौ निन्यानवे रुपये आपको एक बेहतरीन टेम्पलेट में अपडेट करके देंगे आपका डाटा, ठीक है, और बहुत जल्दी देने की कोशिश करेंगे, तो ट्राई कर सकते हो, इस नंबर पर कॉल वगैरह करके पूछ सकते हो।
अगर आपके मन में कोई डाउट है किसी भी चीज़ को लेके, इस प्रोग्राम को लेके, किसी और प्रोग्राम को लेके, तो आप कमेंट में ज़रूर पूछिएगा। आज मैंने axis bank के ऑफिशियल साइट पे देखा था तो वहाँ पे सत्रह तारीख को लास्ट दिखा रहा था सितंबर की, तो भाई पता नहीं तारीख बढ़ भी सकती है घट भी सकती है, आप एक बार ट्राई कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। चलिए इस वाले वीडियो में फिलहाल इतना ही।